हेलो फ्रेंड, मैं Sandeep सिंह यादव स्वागत करता हूं आप सभी का इस चैनल SSTech पे। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउंड सिस्टम को लेकर के। जो भी आप अपने आसपास जो भी आप स्पीकर्स, woofers, home theatres जो भी आप देखते हो, उनमें जो स्पीकर्स होते हैं इनको जो माउंट करने का तरीका होता है, या फिर किसी स्पीकर में आप देख रहे होगे बहुत अच्छी बेस आती है, किसी में बेस बेस अच्छी नहीं आती है, तो इसके पीछे कारण क्या है उसको लेकर के हम बात करने वाले हैं। इस वीडियो के माध्यम से मैं सबसे बेसिक और सबसे सिंपल तरीके से सबको समझाने की कोशिश करूँगा कि जो भी साउंड सिस्टम के जो टाइप्स होते हैं उनको और जो उनका मैकेनिज्म होता है, उनको काम करने के तरीकों को भी बिल्कुल अच्छे तरीके से और बिल्कुल सिंपल वे में समझाने की कोशिश करूँगा। मेरे पास एक स्पीकर है boat stone grenade. इस, इसके थ्रू आपको मैं बताना चाहूँ तो जैसे जो मेन स्पीकर है वो आप देख सकते हो साइड है, लेकिन इसके पीछे जो एक चीज़ लगी हुई है ये है क्या चीज़, इसका मेन फंक्शन क्या है, यदि इसके ना रहने पे आवाज़ कैसी आएगी, उसको लेकर के भी बात करने वाले हैं। तो ये वीडियो उन लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव होने वाली है जो कि एक साउंड सिस्टम खरीदना चाह रहे हैं लेकिन उनको डिसाइड करने में प्रॉब्लम हो रही है कि उन कौन से टाइप के साउंड सिस्टम ले, तो उनके लिए वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इस वीडियो के माध्यम से हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि हमें एक जो स्पीकर होता है उसको बॉक्स में क्लोज़ करने की ज़रूरत क्यों पड़ी, क्यों ना हम एक स्पीकर को बिना बॉक्स में रखे प्ले करते हैं। तो जिस टाइम पे स्पीकर प्ले मोड में रहता है उस टाइम पे जो उसकी सरफेस होती है स्पीकर की वो वाइब्रेट करती है। तो वाइब्रेशन के टाइम पे आपने नोटिस करा होगा जो सरफेस जितनी बाहर जाती है उतनी सरफेस अंदर जाती है। तो जिस टाइम पे वो सरफेस बाहर जा रही होती है बाहर की तरफ वेव जनरेट होता है, और वही सरफेस जब अंदर की तरफ आती है तब अंदर की तरफ निगेटिव वेव जनरेट होता है। इन दोनों वेव को यदि आप नोटिस करो तो जितनी वेव बाहर जा रही है फॉरवर्डेड साइड में उतनी वेव अंदर आ रही है बैकवर्ड साइड में। इन दोनों जो वेव होती हैं वो मैक्सिमम केसेज में कैंसिल आउट होती हैं, इसलिए जो मैक्सिमम इसका बेस होता है, जो प्रॉपर साउंड आती है स्पीकर की, वो एक्चुअली आ नहीं पाती है। तो जो निगेटिव वेव है, जो बैकवर्ड साइड में वेव है, उसको कैंसिल आउट ना करे आगे वाली फॉरवर्ड वेव को, इसलिए हम उसको बॉक्स में बंद करते हैं ताकि जो बैकवर्ड वेव आ रही हो वो बॉक्स में इंक्लोज्ड रह जाए और जो फॉरवर्ड वेव जा रही है वो प्रॉपर तरीके से सुनाई दे। तो इस केस में बेटर साउंड आता है जब हम बॉक्स में इसको पैक करके रखते हैं। तो इन दोनों वेव, जो फॉरवर्ड वेव और जो बैकवर्ड वेव है, इन दोनों को आपस में कैंसिल आउट ना हो पाए, इस केस को दूर करने के लिए टोटल तीन टाइप के इंक्लोजर बनाए जाते हैं। इंक्लोजर मतलब आप बोल सकते हो कि बॉक्सेस बनाए ताकि वो निगेटिव वेव जो बैकवर्ड वेव आ रही है वो फॉरवर्ड वेव को कैंसिल आउट ना करे। तो जो तीनों प्रकार के इंक्लोजर्स हैं उनके बारे में बताने वाला हूँ। तो जो सबसे पहला इंक्लोजर है वो seald enclosure है, और जो दूसरा है वो ported enclosure, उसको आप वेंट इंक्लोजर या फिर बास रिफ्लेक्स भी बोल सकते हो। जो थर्ड टाइप का इंक्लोजर है उसको Bandpass enclosure बोलते हो। तो हम एक एक करके इन तीनों इंक्लोजर को समझने की कोशिश करेंगे, इनके मैकेनिज्म, इनके जो कंसेप्ट यूज़ हुए हैं इस स्पीकर सिस्टम में, उसको समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं seald enclosure के बारे में। नाम से ही आप समझ पा रहे होगे seald enclosure. सील्ड मतलब कि पूरा प्रॉपर तरीके से सील कर दिया जाए, जो बैकवर्ड वेव आ रही है स्पीकर की उसको प्रॉपर तरीके से सील कर दिया जाए ताकि वो आगे की फॉरवर्ड वेव को कैंसिल आउट ना कर पाएँ।
तो इस केस में एक बिल्कुल ऐसा बॉक्स बनाया जाता है जहाँ से कि बिल्कुल हवा बाहर ना जा सके। अब यदि आप स्पीकर के बैक साइड को पूरे प्रॉपर तरीके से सील कर दोगे, उस केस में क्या दिक्कतें सामने आती हैं? जो स्पीकर का सरफेस होता है वो प्रॉपर तरीके से वाइब्रेट नहीं कर पाता है, क्योंकि उसके पीछे जगह रहती ही नहीं है वाइब्रेशन के लिए। तो इस केस में क्या होता है कि इफिशियंसी इसकी बहुत कम रहती है, बहुत ज़्यादा आवाज़ नहीं लाउड रहती है, और जो हाई फ्रिक्वेंसी की जो वेव्स होती हैं, जो साउंड्स आते हैं हाई फ्रिक्वेंसी वाले, वो पूरे प्रॉपर तरीके से आ नहीं पाते हैं। तो इस चीज़ को दूर करने के लिए हम नेक्स्ट इंक्लोजर को बनाते हैं, जिसको कि हम ported enclosure के नाम से जानते हैं, या फिर वेंट इंक्लोजर भी बोल सकते हैं। ported enclosure या फिर वेंट इंक्लोजर, वेंट से ही नाम आप समझ पा रहे हो इसमें एक हल्का सा होल, प्रॉपर होल जो कि एक डिफिनिट मेजरमेंट के थ्रू होल करी जाती है, ताकि जो उसकी निगेटिव वेव आ रही हैं, जो वाइब्रेशन एबिलिटी है स्पीकर का, वो एक प्रॉपर ढंग से हो सके। इन केस में यदि बात करते हैं, कंपेयर करते हैं सील वाले इंक्लोजर से, तो उससे ये ज़्यादा बेस्ट रहता है, क्योंकि सील वाले इंक्लोजर में बैकवर्ड कहीं प्रॉपर जगह ना होने की वजह से वाइब्रेशन उतने प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाती है, जो कि ported enclosure में इस चीज़ को दूर करा दिया कर दिया जाता है। तो ported enclosure में आप देख रहे होगे एक नीचे के साइड में वेंट बना होगा। ये वेंट आप पीछे साइड, ब्लैक साइड में या फिर फॉरवर्ड साइड में भी वेंट बना सकते हो। इस इस वेंट की पूरी प्रॉपर मेजरमेंट स्पीकर के हिसाब से रहती है। इस वेंट को बनाने से क्या होता है, इफिशियंसी इसकी दोगुना बढ़ जाती है सील्ड वाले से, और इसकी वॉल्यूम भी ज़्यादा आप इन्हेंस हो पाती है। इस केस में जो लो फ्रिक्वेंसी रहती हैं वो भी प्रॉपर तरीके से सुनाई देती हैं। तो अब ported enclosure के केस में सवाल ये उठता है कि जो इसके वेंट्स हैं उसके थ्रू भी तो जो निगेटिव वेव, बैकवर्ड वेव आ रही है स्पीकर के थ्रू, वो निकल सकती है, लेकिन नहीं, मैं आपको बताना चाहूँगा इस केस में जो वेंट्स होते हैं उसमें एक स्थिर हवा ऑटोमेटिक आ जाती है। उस स्थिर हवा का बस काम इतना ही होता है कि जो थोड़ी बहुत फ्लक्चुएशन को मेंटेन करे, जो बैकवर्ड वेव आ रही है उसकी थोड़ी बहुत वेव को ही मेंटेन करे। आज के टाइम पे जितने भी ब्लूटूथ स्पीकर मार्केट में आते हैं जो थोड़े से पंची बेस के साथ में रहते हैं, ये सब ported enclosure में आते आते हैं। अब आप ये सोच रहे होगे कि इन सब स्पीकर्स में कहीं वेंट तो होती नहीं है, फिर इनको हम ported enclosure में क्यों रखे हैं? तो जो ये वेंट होता है ये प्रॉपर जगह ना होने के वजह से ब्लूटूथ स्पीकर्स में जो वेंट्स के जगह पर हम बेस रेडिएटर यूज़ में लेते हैं। बात करते हैं जो थर्ड टाइप का इंक्लोजर है वो है band pass enclosure. Band pass enclosure का मेन कंसेप्ट बस यही आप समझ लो, जो seald enclosure और ported enclosure दोनों का कॉम्बिनेशन है ये। इसके मैं आप, आपको एनिमेटेड एक डायग्राम दिखा दे रहा हूँ। इसमें आप देख सकते हो जो स्पीकर के ठीक सामने वेंट खुला हुआ है, वहाँ से हवा का फ्रीक्वेंसी मेंटेन करेगा उस चीज़ को जो फ्लक्चुएशन होंगी स्पीकर का, और जो बैक साइड में रहता है वो बिल्कुल क्लोज होता है। किसी किसी में वहाँ भी वेंट्स होता है। Bandpass enclosure एक डिफिनिट फ्रीक्वेंसी को ही बाहर जाने देता है, जो कि woofer वगैरह home theater वगैरह में हम देखते हैं, जो बड़ा सा एक बॉक्स की तरह होता है जिसमें स्पीकर दिखता तो नहीं है लेकिन फिर भी उसमें से साउंड आती है, एक डिफिनिट फ्रीक्वेंसी आती है जो कि बहुत ही ज़्यादा डीप बेस के साथ में होती है, वो ये Bandpass enclosure में आता है। तो अब तक हमने जितने भी टाइप के इंक्लोजर पीछे देख रखे हैं इन सबको मैं प्रैक्टिकली दिखाने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं एक जो बेसिक स्पीकर है।
तो आप देख सकते हो, देखने में तो ये लग रहे हैं कि दो दो स्पीकर boat stone grenade में दे रखे हैं, लेकिन एक्चुअली में ये एक ही स्पीकर है जो कि इसके साथ में है फाइव वाट का। और ये जो है, ये है passive radiator. मैंने आपसे बात करा है कि ये है passive radiator, जिसका काम केवल क्या होता है कि जो बैकवर्ड वेव आती है, जो निगेटिव वेव आती है स्पीकर के थ्रू, उसकी जो फ्लक्चुएशन होती है वेव की, उसको बस मेंटेन करने के लिए हेल्प में आता है। क्योंकि हम ऐसा भी नहीं कर सकते कि जो निगेटिव वेव आ रही हो स्पीकर के बैकवर्ड साइड से, उसको हम पूरा जाने दें और पूरा रोक भी नहीं सकते। पूरा रोक रहे थे सील्ड वाले केस में तो प्रॉपर आवाज़ नहीं आ रही थी, यदि पूरा जाने दे रहे हैं तो वो निगेटिव वेव फॉरवर्ड वेव को कैंसिल आउट हो जा रही थी। तो उस केस को एक प्रॉपर वे में, मतलब एक लिमिटेड वेव मतलब बाहर जाने दें निगेटिव वाले को, उस केस में हम passive radiator का यूज़ में लेते हैं। ये थोड़ा सा फ्लक्चुएट करता है, आप देख सकते हो थोड़ी बहुत फ्लक्चुएशन है इसमें। तो अभी मैं आपको साउंड सुनाने जा रहा हूँ, वो सिंपल स्पीकर का होगा बिना passive radiator के हेल्प से। तो आप खुद समझ पाओगे कि passive radiator के लग जाने के बाद की आवाज़ कैसी रहती है और बिना passive radiator के सिंपल स्पीकर की आवाज़ कैसी रहती है।
We'll go through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
अब मैं आपको ported enclosure के मोड में आपको आवाज़ सुनाने की कोशिश करूँगा, तो चलिए देखते हैं।
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
तो जैसा कि आपने देखा, जिस टाइम पे मैंने स्पीकर के दोनों साइड के जो वेंट्स हैं उसको प्रॉपर तरीके से जिस टाइम पे क्लोज कर रहे रह रहा हूँ, उस टाइम पे इसका passive radiator function कर रहा है। और जिस टाइम पे passive radiator function कर रहा है, आवाज़ थोड़ी सी पंची बेस के साथ में आ रही है। लेकिन जिस टाइम पे मैं अपना हाथ थोड़ा ढीला कर रहा हूँ तो दोनों साइड से फ्रीक्वेंसी और वेव्स बाहर निकल जा रही हैं, उस केस में आवाज़ उतनी पंची बेस के साथ में नहीं आ रही है। तो मैं ये चीज़ सुनाने की आपको कोशिश कर रहा हूँ, माइक के थ्रू उतनी प्रॉपर आवाज़ नहीं जा पा रही होगी, लेकिन मैं इस चीज़ को एक्चुअल तरीके में फील कर पा रहा हूँ कि काफ़ी डिफरेंस है इन दोनों चीज़ों में। तो मैंने पूरी कोशिश करी स्पीकर के कंसेप्ट को समझाने की कि बिल्कुल इजी लैंग्वेज में। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी।